बिग बॉस 17 में एक दिन के लिए मेहमान बनकर आए ओरी ने घर को टाटा बाय कर दिया और इसके साथ साथ ही जाते जाते अंकिता को लेकर भी कुछ खास कह गए। क्या स्पेशल कहा ओरी ने अंकिता को लेकर, चलिए आपको बताते हैं इस रिपोर्ट में। नमस्कार, मैं हूं रोहित भामला और आप देख रहे हैं Reporter Ji. ओरी ने बिग बॉस 17 में आकर सभी का मनोरंजन किया। वह एक दिन के लिए बीबी 17 के घर के अंदर आए थे। सभी बीबी 17 प्रतियोगियों में से ओरी को लगा कि ankita lokhande अधिक वेलकमिंग है। एक इंटरव्यू में उन्होंने पवित्र रिश्ता अभिनेत्री के साथ समय बिताने वे उनसे कितना प्यार करते हैं इस बारे में बात की। वहीं एक्ट्रेस के पति विकी जैन के बारे में ओरी की राय अलग थी। ओरी को लगता है कि विकी जैन कोई ऐसा व्यक्ति है जो उसे मैनिपुलेट करना चाहता है। ओरी ने इंटरव्यू में विकी जैन और अन्य बीबी 17 कंटेस्टेंट्स के बारे में भी बात की है। एक इंटरव्यू में ओरी से पूछा गया कि वह बीबी 17 के प्रतियोगियों के बारे में क्या महसूस करते हैं, तो इस पर ओरी ने कहा कि विकी जैन को ऐसा लगता है कि वो मुझे मैनिपुलेट कर सकते हैं, लेकिन जाहिर तौर पर मेरा चेहरा मैनिपुलेट नहीं हो सकता है। ईशा मालविया इतनी मासूम क्यों दिखती है जबकि उसके पास 600 मिस्ट्रीज है? खानजादी ऐसी क्यों है? हैरी पॉटर का एक डिमेंटर, एक सचमुच सुंदर डिमेंटर, गहरा लेकिन बहुत सुंदर। अंकिता के साथ अपने रिश्ते के बारे में बात करते हुए ओरी ने कहा, मुझे ankita lokhande बेहद पसंद है। हमने एक साथ इतना समय बिताया, हमने एक साथ कई घंटे भी बिताए। वह पहली व्यक्ति थी जिन्होंने मुझे गले लगाया था और जब मैं बीबी 17 के घर से बाहर निकला तो वही आखिरी व्यक्ति थी जिन्होंने मुझे गले लगाया था। वह पहली व्यक्ति थी जिन्होंने घर में मेरे लिए कुछ बनाया। उन्होंने ये भी खुलासा किया कि अंकिता ने उनके लिए चाय बनाई थी। ओरी को लगा कि अभिनेत्री का ये काइंड इशारा था क्योंकि कंटेस्टेंट्स के पास केवल एक निश्चित मात्रा में दूध होता है जिसका उपयोग घर में किया जा सकता है। फिलहाल इस अपडेट में इतना ही। ऐसी तमाम बिग बॉस से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Reporter Ji. धन्यवाद।